मेरे पास बहुत सी queries आती हैं जिसमें लोग पूछते हैं कि हम वजन कम करने के लिए सब कुछ कर रहे हैं हम healthy खा रहे हैं, अच्छी diet ले रहे हैं, exercise कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं हमारा वजन कम भी हो रहा है, लेकिन एक point पर आकर हमारा weight अटक जाता है इसके बाद हम अपना weight कैसे कम करें, तो इसको कहा जाता है weight plateau hit होना जिसका मतलब है कि आपका वजन कम तो हो रहा है, पर एक point पर आकर अटक गया है अब उसको कैसे shake करना है, इसके लिए मैं आज आपको एक solution देने वाली हो आज हम बात करेंगे एक ऐसी diet की, जो आपके रुके गुए वजन को भी हिला देगी और उसके beyond भी आप weight कम कर पाएंगे आज मैं बात करने वाली हूँ intermittent fasting के बारे में यह आपने आजकल दोस्तों से सुना होगा, यह आप gym जाते हैं तो वहाँ सुना होगा बहुत latest trend है आजकल और बहुत से लोग इसे follow कर रहे हैं बहुत से लोग इसका फाइदा उठा रहे हैं, इंडिया में, globally यह आजकल बहुत famous है diet जिसे intermittent fasting का आजाता है अब intermittent fasting इतनी popular क्यों हो रही है? इसके fat loss results बहुत ही magical है यह जो blood sugar levels है, इसको improve करती है, इसको कम कर सकती है आपका concentration बढ़ाती है, आपका activity level और improve करती है जो aging का process है, उसको reverse कर सकती है और यहां तक की cancer को भी ठीक कर सकती है तो जब इस diet के इतने फाइदे हैं, इसको एक बार try करना तो बनता है और यह तनी मुश्किल भी नहीं है आज मैं detail में आपको इसके बारे में बताने वाली हूँ कि क्या है exactly intermittent fasting कैसे आप इसको कर सकते हैं और कैसे इसका फाइदा ले सकते हैं सबसे पहले बात करते हैं कि weight loss होता कैसे है तो यह सारा calories का game है basically RabbTE करें किली जितनी calories अब खा रहे हैं अगर आप उसे जादा burn कर रहे हैं तभी आपका wasn't कम होगा आपको intake calories का कम करना है जो आप normal खाते हैं जो आप normal calories पूरे दिन में खा रहे है उससे कम calories अगर आप खाएंगे और जादा burner करेंगे तब ही वजन कम होगा और यहीं सिंपल सा रूल है intermittent fasting का भी यह बहुत तरह से हो सकती है कई लोग alternate day करते हैं इसको कई होते हैं आपने बहुत से नाम सुने होंगे 16-8 आपने सुना होगा 4-3 सुना होगा 5-2 सुना होगा यह सब तरह तरह की intermittent fasting के तरीके हैं लेकिन जो आज मैं बात करने वाली हूँ वो है 16-8 जो मैंने खुद भी ट्राय किया है और मुझे खुद भी इसका बहुत फायदा हुआ है और जातर लोग यह वाली diet से फायदा ले रहे हैं तो क्या है exactly intermittent fasting? इसमें दो windows होती है एक होती है fasting window एक होती है feasting window fasting का मतलब है कि आपने इतने घंटे fasting करनी है और feasting का मतलब है कि आपने इतने घंटे खाना है अच्छा खाना है तो अच्छा खाने का मतलब है healthy खाना है अगर आप healthy खाएंगे तो आपको बहुत अच्छे results मिलेंगे तो अगर आपने कभी भी intermittent fasting ट्राइ नहीं किये तो आप 10 hour window से start करें 10 घंटे आपने पुछ भी नहीं खाना है और 10 घंटे की fasting के बाद आप अपने normal meals ले सकते हैं तो इसको शुरू कैसे करना है रात को अगर आपने अपने dinner थोड़ा early कर लिया मान लिजे 7 बजे 8 बजे आपने dinner खतम कर लिया तो अब रात के 8 बजे से सुबा के 8 बजे तक आपने कुछ नहीं खाना तो ये हुई आपकी 12 घंटे की window अगर आप 10 घंटे से start करना चाहते हैं तो उसको 2 घंटे कम करने तो अगर आपने रात को 8 बजे से शुरू किया है तो सुबा के 6 बजे तक आप अपना fast खोल सकते हैं इसमें आपको ज़ातर टाइम तो सोना ही है इसलिए इतना मुश्किल नहीं है लेकिन धीरे धीरे इस window को आपने बढ़ाना है तो आप पहले 10 घंटे से शुरू करें फिर 12 घंटे पे जाएं फिर 14 घंटे पे जाएं फाइनली आप इसे 16 घंटे तक ले जाएं इसका मतलब है अगर आपने रात को 8 बजे डिनर किया इसके बाद आपने सीधा अगले दिन दो पहर 12 बजे अपना मील शुरू करना है कितना मुश्किल नहीं है आपको सोचके लग रहा होगा लेकिन आप इसको ट्राय करके देखें इसमें से 17 घंटे तो सोने में बीच जाएंगे उसके बाद उठने के बाद आप पानी ले सकते हैं तो जो भी आपकी ये Fasting Window है एक तो Dry Fasting है जिसमें आपको कुछ नहीं ले ना अगर आप Dry Fasting नहीं कर रहे हैं तो आप पानी ले सकते हैं अ पानी पी सकते हैं अब पात करते हैं आपकी Fearating Window की दो बजे के बात क्या खाना है जब आप fast खोलेंगे तो आपने पानी पीना है lemon water से खोलें उसके वाद आप fruits खाएं और फिर अपने meals शुरू करें तो आप उस window में कुछ भी खा सकते हैं recommended है आप healthy खाएं अगर आपको weight loss करना है आपको अच्छे results चाहें जल्दी results चाहें तो उसमें भी आप healthy खाएं आप चाहें तो उसमें भी 2-2 घंटे वाला जैसे आप मेरी पहले diets follow करते हैं वही format आप follow कर सकते हैं हर 2 घंटे में आपने सिरफ 8 घंटे में खा रहे हैं तो इसलिए आप उतना नहीं खाएंगे जितना कि आप पहले खा रहे थे इसी से आपका calorie intake जो है वो कम होगा और इसी से आपका weight loss होगा दूसरी चीज़ जब हम 12 घंटे या 16 घंटे का gap देते हैं खाने में तो हमें digestion का time मिलता है हमारी body को हमा 12 घंटे का उनको एक resting time मिलेगा तो वो सारे function smooth हो जाएंगे और हमें भी अच्छे results मिलेंगे तो basically इस तरह से काम करता है intermittent fasting आप इसको try ज़रूर करके देखें इसके बहुत से फाइदे हैं मैंने भी इसे try करा है और मुझे भी इसके बहुत अच्छे results मिलें जो मेरे पास customer feedback पानी का इंटेक बहुत अच्छा बढ़ जाता है जो लोग बहुत जाता पानी नहीं पी पाते हैं वो इसमें क्योंकि आपको आठ से 10 से 12 घंटे जो है कुछ नहीं खाना है तो जब भी आपको भूख लगेगी आपके पास पानी का ही alternate है आपको वही पीना है तो पानी का आपके बढ़ जाता है जो कि एक अच्छी चीज आपके बॉड़ी के लिए एकतो यह हुआ दूसरी चीज जिनको बेंची यह इटिंग की आदत है जो लोग रात को कुछ भी खाते हैं या जंग खाते है या पाटी में जाते है रात को अ..! कुछ भी जंग खाते या बाहर का अपने आट बचे तक नौ बचे तक अपना इन्ट खतम कर लेना है इसका मतलब है यो việc जो भी खाना तुम हे उसके बाद आप 拜拜 ढूख नहीं खाना है तो अगर आपने अपने को गperinges अगर आपको अच्छे रिजल्स चाहेंगे तो यह एक फाइदा है इसका कि आप कुछ भी चंक खाने से बचेंगे उसके बाद आप मॉर्निंग टी पीने से बचते हैं जब आप अगला मील ही सुबह बारा बजे लेंगे मेभी दो-तिन दिन आपको यह मुश्किल लगेगा लेकिन जब आपकी बॉड़ी उस फ्लो में आ जाएगी दो-तिन दिन महीं आप बहुत अच्छा फील करेंगे अनरजेटिक फील करेंगे आपको लगेगा आपका activity level, आपकी productivity और जादा बढ़ गई है इस डाएट को कोई भी follow कर सकता है इस डाएट के कोई नुकसान नहीं है जिनको diabetes है उनको थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रुरत है मेभी वो अपने डॉक्टर से एक बाग consult करके तभी लें otherwise अगर आप physically, mentally fit है तो इस डाएट का कोई नुकसान नहीं है अगर किसी के periods चल रहे है तब भी इस डाएट को लेने के कोई नुकसान नहीं है हाँ कुछ conditions में जैसे diabetes मैंने बताया या कोई pregnant ladies है, breastfeeding ladies है उनको इस बारे में थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा आपको अच्छा results मिलेंगे अगर आप weight loss target कर रहे है और otherwise भी weight loss नहीं भी target कर रहे है generally अच्छी health चाहते है तो ये बहुत अच्छा lifestyle routine है it's not really a diet, ये एक lifestyle pattern है जिसे आप follow कर सकते है जिसका कोई नुकसान नहीं है और आपको सिर्फ फायदा ही होगा अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगे हो तो इसे like करें और अगर useful लगे हो तो जाद से जाद शेयर भी करें